17 नवंबर को पूरे मध्यप्रदेश में एक साथ मतदान की प्रक्रिया संपन्न हुई, जिसके बाद नतीजों को लेकर कयासों के सिलसिले शुरू हो गए और हर राजनीतिक दल अपनी अपनी जीत का आकलन कर रहा है। मध्यप्रदेश में चुनावी दंगल का सफर एक तरह से 17 नवंबर को भले ही थम गया हो, किंतु अभी इसके नतीजे आना बाकी हैं। आगामी 3 दिसंबर को इस महासमर के चुनावी नतीजे आएंगे। कहीं ना कहीं हम इस चुनावी घमासान को लेकर हार और जीत को लेकर चर्चाओं के दौर शुरू हो चुके हैं और अब गणित लगाए जा रहे हैं कि कौन जीतेगा और कौन हारेगा। हम बात करें हमारे खरगोन जिले की, तो यहाँ अलग-अलग छह विधानसभा में कसरावद विधानसभा सीट पर सबसे ज्यादा पिचासी दशमलव पाँच नौ प्रतिशत मतदान हुआ है, तो वहीं सबसे कम मतदान खरगोन जिले की भगवानपुरा विधानसभा सीट पर हुआ। यहाँ सतहत्तर दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत लोगों ने ही अपने मतों का प्रयोग किया। और अब खरगोन जिले की सभी विधानसभा सीटों से कुल बयासी प्रत्याशियों का भाग्य का फैसला ईवीएम मशीनों में कैद हो चुका है। आम खास गली मोहल्ले और नेताओं के परिणामों को लेकर चर्चा भी शुरू हो चुकी है। वोट के प्रतिशत को देखा जाए तो इस बार जिले की सभी विधानसभा में राजनीति के कई पंडितों के उम्मीद से ज्यादा मतदान हुआ है और इस बढ़े हुए मतदान को अलग-अलग नजरियों से देखा जा रहा है। कोई इसे सत्ता पलटने के लिए मान रहा है तो किसी का मानना है कि ये खरगोन की वे सभी जो पिछले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने जीती थी उसे पलटने की बात की जा रही है। इन सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस बार का चुनाव कहीं ना कहीं महिला वोटरों के इर्द गिर्द ही बनता बिगड़ता नजर आया और हर दल कहीं ना कहीं मतदान के दिन तक महिलाओं को ही साध्यता नजर आया। इस बार के चुनाव में देखा जाए तो कोई भी बड़ी लहर या कोई बड़ा मुद्दा नजर नहीं आया। पूरी राजनीति कहीं ना कहीं जातियों और चेहरों पर ही सिमटी रही। खैर, इस उपापोह में कई स्थानों पर कई अच्छे नजारे और प्रेरणादायक दृश्य भी देखने को मिले। कहीं दूल्हे ने मतदान किया तो सभी स्थानों पर पहली बार मतदान करने वाले युवा उत्साहित नजर आए। एक सबसे बड़ी बात यह भी है कि मतदान के प्रतिशत के ज्यादा होने से प्रत्याशियों के गणित भी गड़बड़ा रहे हैं, क्योंकि सब कुल मिलाकर जिले की सभी सीटों पर नामी प्रत्याशियों की साख दांव पर लगी हुई है, जिसमें खरगोन विधानसभा के रवि जोशी, बालकृष्ण पाटीदार, कसरावद के सचिन यादव, महेश्वर विजयलक्ष्मी साधो जैसे प्रत्याशी शामिल है। इस तरह से मतदाता के मन और प्रत्याशियों का भाग दोनों ही अब ईवीएम मशीन में कैद हो चुके हैं, जिसके फैसले तीन तारीख को होंगे। खरगोन ब्यूरो से दिनेश दसौंधी की रिपोर्ट। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।